हेलो, मैं श्रीधर मुंडा, मैं फिर से आपके बीच अपनी आवाज़ लेकर आया हूँ कला संबंधित जानकारी देने के लिए। अगर आप मेरा वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो आपको कला संबंधित आपको जानकारी मिलता रहेगा। कला बनाने से लेकर कला सिखाने से लेकर तरह तरह का मैं वीडियो आपके बीच ले आऊँगा, इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो के अंत तक आप जुड़े रहें। चलिए मैं आपको बता रहा हूँ कला और धर्म, है ना, कला और धर्म, आर्ट एंड रिलीजन, ठीक है। कला और धर्म के मध्य संबंध का अध्ययन करने से पूर्व धर्म शब्द का अर्थ जान लेना अति माने अधिक उपयोगी रहेगा, है ना। जब तक हम धर्म का अर्थ नहीं समझेंगे तब तक कला और धर्म के मध्य संबंध स्थापित करना एक दुष्कर कार्य रहेगा, है ना। प्रत्येक समाज में धर्म और धार्मिक विश्वासों का अत्यधिक महत्व होता है। कोई भी व्यक्ति इसकी अवहेलना करके समाज में रहने में अत्यंत कठिनता, है ना, का अनुभव करता है। विभिन्न विद्वानों ने धर्म को अपने अपने शब्दों में परिभाषित किया है, लेकिन प्रमुख परिभाषाएं निम्नलिखित हैं, है ना। टाइलर के अनुसार धर्म का अर्थ किसी आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास करना है, है ना। मैलिनोस्की ने धर्म के अंतर्गत मनोवैज्ञानिक और सामाजिक पक्षों का सामाजिक पक्षों को महत्वपूर्ण माना है। उसके अनुसार धर्म की एक विधि और विश्वासों की एक व्यवस्था है। इस प्रकार धर्म में समाजशास्त्रीय तत्वों के साथ व्यक्तिगत अनुभवों का भी समावेश होता है, है ना। अर्थात धर्म का तात्पर्य मनुष्य से ऊपर किसी अलौकिक शक्ति पर विश्वास करना है। इस विश्वास का आधार उस अलौकिक शक्ति के प्रति श्रद्धा, शक्ति, पवित्रता, अवश्य आदि की धारणा समाहित रहती है, है ना। मानव अपनी दो निधियाँ यथा कला और धर्म श्रेष्ठ समझता है, क्योंकि इन दोनों में अद्भुत साम्य होता है। पहला कलाकार पुजारी की वृत्ति, मन स्थिति एवं साक्षात्कार की क्रिया के संबंध में तथा दूसरा दोनों की सृजनवृत्ति में प्रायः कर्मकाठ कर्मकांड धर्म का अनिवार्य तत्व होता है। अर्थात चाहे अकेले उपासना करे अथवा सामूहिक रूप में, उस समय वह अपनी दैनिक आवश्यकताओं को भूल जाता है। यही दशा एक कलाकार की भी होती है। एक प्रकार से वह यथार्थ जीवन के कूड़े करकट में से उदात्त अथवा आदर्शों का निर्माण करता है। कभी देखिए खो जाता है, है ना। कला का धर्म के साथ उत्पत्ति एवं विकास, है ना। प्रश्न उठता है कि धरा पर मानव कब आया? एक प्रश्न उठता है कब आया, है ना, और कहाँ से आया? सभ्यता के क्षेत्र में उसने उन्नति किस प्रकार की? हालाँकि इस प्रकार के समस्त प्रश्न विवादास्पद है। कला का विकास भी मनुष्य के विकास के साथ साथ हुआ है, है ना। प्रारंभ काल में मानव घने जंगलों में, कंदराओं में रहा करता था और उसका जीवन संघर्षों में व्यतीत होता था। चारों ओर जंगलों, भयंकर एवं हिंसक जानवरों के साथ वह स्वयं को सुरक्षित करने के प्रयत्न करता रहता था, है ना। उसने पर्वत कंदराओं और पेड़ की टहनियों पर बनी झोपड़ियों में रहना प्रारंभ किया था, क्योंकि उसे प्रत्येक समय मृत्यु का भय बना रहता था, है ना। एक ओर जहाँ से उसे हिंसक पशुओं का सामना करना पड़ता था, वही दूसरी ओर अतिवृष्टि, भूकंप, ज्वालामुखी, दावाग्नि, भीमकाय पर्वतों के फटने आदि का भी भय बना रहता था। इस भय को वह अलौकिक शक्ति मानता था, है ना। उस समय के मानव ने, है ना, उस समय के मानव ने सोचा कि उपरोक्त प्राकृतिक क्रियाएँ बिना किसी विशिष्ट शक्ति के संभव नहीं हो सकती। अतः इस कारण उसके हृदय में उन शक्तियों के प्रति भय एवं रहस्य की भावना जागृत हो गई। वह कंदराओं में रहता और शिकार करके भोजन प्राप्त करता था।
है ना? पशुओं को जलाते समय कागज़ की कालिख दीवारों के ऊपर लग जाती होगी, है ना? जो जलाते थे तो कालिख लग जाती होगी, है ना? और उस कालिख पर अचानक मानव का हाथ पड़ता होगा। उस हाथ एवं अंगुली से कोई आकृति बन जाती होगी और वह सोचता होगा कि यह क्या बन गया। प्रश्न उठता ना, क्या बन गया? तब उसे धीरे धीरे ज्ञात हुआ होगा कि जब वे शिकार करते हैं और शिकार मिल जाता है, इस प्रकार उसके मन में कला के प्रति आस्था प्रारंभ हुई होगी, जो आगे चलकर विकास कर विकास करती रही है। कला की उत्पत्ति यहीं से मानी जा सकती है है ना? जब कभी उसे शिकार नहीं मिलता था, तब वह कंदराओं में कुछ आड़ी तिरछी रेखाएँ खींचकर पशुओं की आकृति बनाता होगा और उस महान शक्ति से आराधना करता होगा कि मैं शिकार के लिए जा रहा हूँ, मुझे शिकार मिलना चाहिए और मुझे प्रकृति के प्रकोप से बचाया जाना चाहिए, है ना? इस प्रकार उसने उस महान शक्ति की अपनी आस्था का प्रारंभ किया होगा, है ना? और यहीं से धर्म ने जन्म लिया और दोनों साथ साथ विकास करते हुए एक दूसरे के रूप को निखारते रहे हैं। जीवन की इन विषमताओं से जूझते हुए मानव ने अपने अवकाश के क्षणों में उस सौंदर्य भावना को भी व्यक्त करने का प्रयत्न किया, जिनका उसने पत्थर, हाथी दांत, गुफाओं आदि पर चित्रण किया है। प्रत्यक्ष प्रमाण विश्व के अनेक स्थलों पर आज भी विद्यमान है, चाहे वे सपने की अल्टा मीरा गुफा अथवा फ्रांस की फोर्ट the गोम गुफा हो अथवा कोई और अन्य गुफाएँ हो, है ना? इस तरह से मेरा वीडियो के अंत तक आप जुड़े रहें। मैं बहुत खुश हूँ कि जो आपने मेरी बातों को बहुत ही गौर से सुना। मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि और डीपली मैं आर्ट संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको दूँगा। जितना है जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें मैं दूँगा भी। मैं आपको कला से संबंधित जानकारी मैं दे रहा हूँ। जो आपका केंद्रीय विद्यालय हो, नवोदय विद्यालय हो, है ना, तो उससे संबंधित नेट हो, उससे संबंधित मैं प्रश्न आपके लिए ले आऊँगा। फिलहाल आप मेरे से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब को कर लें, है ना। सभी को बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।